तो अगर आप लोग अखबार पढ़ते हो तो आप लोगों ने कभी ना कभी ये खबर जरूर पढ़ी होगी कि किसी कैदी को umar kaid ki saja सुनाई गई है। तो ये umar kaid kya hota hai, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि umar kaid ki saja क्या होती है। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना जरूर बताइए कि आप लोग कौन सी सिटी में रहते हो। तो दोस्तों अब हम जान लेते हैं कि umar kaid kya hota hai. तो भारतीय संविधान में अगर कोई भी व्यक्ति कोई भी गंभीर आरोप अपराध करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसे या तो फांसी की सजा सुनाई जाती है या फिर umar kaid ki saja सुनाई जाती है। फांसी और umar kaid ki saja के बीच में सिर्फ एक चीज का फर्क होता है कि फांसी में व्यक्ति की मौत हो जाती है और umar kaid में उस व्यक्ति को आजीवन जेल के अंदर रहना पड़ता है। umar kaid का मतलब होता है कि आजीवन कारावास, यानी कि अगर कोई भी व्यक्ति को कोर्ट umar kaid ki saja सुनाता है तो उसका मतलब ये होता है कि उसे अपने पूरे जीवन जेल के अंदर ही व्यतीत करना होता है, जब तक उसकी मौत नहीं हो जाती तब तक। किसी अपराधी को umar kaid ki saja तब मिलती है जब उसने कोई गंभीर अपराध किया हो जो माफ करने लायक ना हो। आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि कई व्यक्ति जेल में umar kaid ki saja काट रहे होते हैं, लेकिन उन्हें जेल प्रशासन की तरफ से 14 या 20 सालों के अंदर जेल से वापस छोड़ दिया भी जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी किसी व्यक्ति को umar kaid ki saja सुनाई जाती है या umar kaid ki saja होती है तो उसका मतलब सीधा सा होता है कि वह व्यक्ति जिंदगी भर जेल में ही रहेगा। लेकिन राज्य सरकार के पास संविधान में दिए गए विशेष अधिकार होते हैं जिसका इस्तेमाल करके किसी भी umar kaid ki saja काटने वाले कैदी की सजा माफ करवाई जा सकती है। अगर किसी व्यक्ति को umar kaid ki saja हो गई है तो उस व्यक्ति की सजा राष्ट्रपति और राज्यपाल कम करा सकते हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि कभी-कभी कुछ कैदियों की 14 साल से लेकर 20 साल के अंदर रिहाई भी हो जाती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि umar kaid क्या होती है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।